नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि दिल्ली में नया ही विकास देखने के लिए मिल रहा है। दिल्ली में नई आबकारी नीति लागू की गई है, जिसके तहत अब शराब पीने वालों की जो उम्र है 25 से घटाकर वापस 21 कर दी गई है। साथ ही साथ इसके तहत कई सारे और जो है नियम लागू किए गए, जिसमें आपको बता दें कि जितने भी सरकारी ठेके हैं वो अब बंद हो चुके हैं और प्राइवेट ठेके जो है खोले गए हैं और लगभग ऐसे हजार प्राइवेट ठेके जो है दिल्ली में अब खोले गए हैं। हर वार्ड में अब तीन दारू के ठेके मिल रहे हैं। अब बता दें कि उनकी इस नई नीति को लेकर विपक्ष के साथ साथ अपने ही कुछ पुराने लोग अब उन पर निशाना साधते नजर आ रहे हैं। अब बता दें कि केजरीवाल की इस नई आबकारी नीति की वजह से केजरीवाल की सरकार Aam Admi Party परेशानियों में तो घिर गई, साथ ही साथ अब केजरीवाल को भी कई सवालों के जवाब देने पड़ेंगे जो उनके अपने ही पुराने लोग उनके सामने खड़े करते नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि नई आबकारी नीति के खिलाफ पूरी दिल्ली में जो है प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ अभी Kumar Vishwas का एक ट्वीट आया जिससे Twitter पर एक Twitter वॉर देखने के लिए मिली। आपको बता दें कि उन्होंने इशारों इशारों में करोड़ों के खेल का गंभीर आरोप लगा दिया और किसी का नाम भी नहीं लिया। लेकिन ऐसा कहते हैं ना कि चोर की दाढ़ी में तिनका होता है, भले उनका नाम ना लिया जाए लेकिन जब उनके बारे में कोई बात होती है तो उन्हें ठीक पता होता है कि उनके बारे में ही बात की जा रही है और वो सामने से बिना नाम लेने के बावजूद जो है अपना जवाब देने, अपनी राय रखने आ जाते हैं और इस बार भी कुछ ऐसा ही देखने के लिए मिला। आपको बता दें कि कुछ Kumar Vishwas ने अपने Twitter हैंडल से ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि पीने वालों की उम्र 21 से 18 करने और 1000 नए ठेके खुलवाने की नीति लागू करने की सिफारिश को लेकर 2016 में दिल्ली शराब माफिया दारू जमाखोर विधायक के साथ मेरे पास आया था। मैंने दुत्कार कर भगाया था और दोनों नेताओं को चेताया था। अब छोटे वाले के साले ने 500 करोड़ की डील में मामला सेट कर लिया है। आपको बता दें कि यहाँ पर उन्होंने किसी का भी नाम नहीं लिया, उन्होंने जो है रैंडमली एक ट्वीट किया। लेकिन इसके बाद ही Kumar Vishwas ने पहले भी जो है, ये पहली बार नहीं है, दिल्ली सरकार के उनके कई कामों को लेकर वो उन पर निशाना साधते रहते हैं और उनसे सवाल जो है पूछते रहते हैं। आपको बता दें कि उन्होंने ट्वीट पर रिप्लाई करने की जो है अब लाइन लग चुकी है, लोग इस पर लगातार अपनी राय रखते नजर आ रहे हैं। अब इसी पर आपको बता दें कि विश्वास के ट्वीट पर आप विधायक नरेश बलियान ने भी जो है जवाब दिया और उन्होंने लिखा, लगता है आज सुबह गलत पदार्थ का सेवन कर लिया है आपने। 2021 तक दिल्ली में शराब पीने की आयु 25 नहीं बल्कि 21 थी और नई नीति के बाद 21 वर्ष की जो है की गई थी। दूसरा तथ्य यह है कि शराब का एक भी ठेका नहीं बढ़ा है, चार कम हुए हैं। बाकी हमें पता है कि राज्यसभा का दर्द जीवन भर रहेगा, ऐसे ही झूठ फैलाते रहे। अब बता दें कि उनके इस जवाब के बाद एक और जो ट्वीट है वो Kumar Vishwas की तरफ से किया गया, जिसमें उन्होंने लिखा, चोर को चुप ही लग जाता है तो वो कम पिटता। बाप का नाम बताने की जरूरत क्या थी, मैंने तो बस दारू जमाखोर विधायक लिखा था, तुम ही आए थे, ये जानते कि जरूरत क्या थी बालक क्वेश्चन मार्क। तो उन्होंने जो है इस तरीके से एक और ट्वीट किया और उन पर निशाना साधते हुए नजर आए। तो आप देख सकते हैं कि लगातार जो है अब Aam Admi Party अब कटघरे में खड़ी हो चुकी है। जिस तरीके से उन्हें नई आबकारी नीति लेकर आए हैं उसके बाद से ही उनके लिए मुश्किलों का जो है पहाड़ अब देखने के लिए मिल रहा है। आपको बता दें इस मामले को लेकर Manish Sisodia ने भी एक रीट्वीट किया जो कि साफ तौर पर यह बताता है कि किस तरीके से इस नई आबकारी नीति को वो सही बताते हैं। जो जिस तरीके से जो ये न्यू एक्सरसाइज पॉलिसी जो इन्होंने लगाई है उसे किस तरीके से उन्हें सही बताने की कोशिश की है। और उन्होंने एक रिट्वीट किया जिसमें लिखा हुआ था कि दिल्ली सरकार ने टोटल नंबर जो लिक्वर शॉप का है उसे 850 पर जो है सीमित कर दिया है, ठीक है। साथ ही उन्होंने दूसरा जो है एक और पॉइंट उसमें जो मेंशन किया हुआ है वो ये लिखा हुआ है कि अब जितने भी शॉप्स हैं उनके अंदर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा दिल्ली के अंदर, और इससे जो है भ्रष्टाचार रुक जाएगा और जो रेवेन्यू है वो BJP leaders नहीं ले पाएंगे। तो अब इस ट्वीट जिसे उन्होंने रीट्वीट किया, इसका मतलब आप खुद समझने की कोशिश करिए कि आखिर ये कौन सा जवाब था या कौन सा जस्टिफिकेशन था जो वो देने की कोशिश कर रहे थे, जहां पर हर वार्ड में तीन दारू के ठेके, जहां पर आप आपको नए जो है हजार इस तरीके के दारू के ठेके खोले गए हैं और इस को लेकर नई आबकारी नीति को लेकर लगातार प्रदर्शन हो रहे हैं। इसके बावजूद ये एक जस्टिफिकेशन जो है Aam Admi Party की तरफ से देखने के लिए मिल रहा है। आपको बता दें कि सिर्फ Aam Admi Party के पुराने लोग ही उन पर सवाल नहीं खड़ा कर रहे हैं, उनके इस नई आबकारी नीति से न्यू जो एक्सरसाइज पॉलिसी है उसके ऊपर भी BJP काफी हमलावर नजर आई है। दिल्ली की सरकार की नई एक्सरसाइज पॉलिसी के खिलाफ BJP अब सड़क पर उतर आई है। भाजपा ने केजरीवाल की नई शराब की नीति के खिलाफ जो है आज चक्का जाम किया था। एनएच चौबीस पर BJP ने जो है चक्का जाम करते हुए लक्ष्मी नगर साउथ दिल्ली में भारी जाम लगा लगा हुआ देखने के लिए मिला। साथ ही साथ BJP का कहना है कि केजरीवाल सरकार ने पाँच सौ स्कूलों का वादा किया था, लेकिन उन्होंने तो एक हजार दारू के ठेके खोल दिए हैं। अब आपको बता दें कि आप प्रायोरिटी की बात देखिए, जहां पर पाँच सौ स्कूलों का वादा किया गया था वहां पे हजार दारू के ठेके खोल दिए गए। जहां पर वो पंजाब में उस वक्त चुनाव होने वाले हैं, पंजाब की जनता को जाके कहते हैं कि मेरी सरकार अगर पंजाब में आएगी तो तीन महीने के अंदर पंजाब जो है नशा मुक्त हो जाएगा। लेकिन वही दिल्ली जहां पर उनकी सरकार है वहां पे घर घर नशा पहुंचाने का काम केजरीवाल खुद करते नजर आ रहे हैं। जहां पहले दारू लेने के लिए थोड़ा जो है पेट्रोल भी खर्च करना पड़ता था, वहां एक ही वार्ड में तीन तीन दारू के ठेके लगा दिए हैं। यानी घर से निकलो, मेडिकल शॉप मिले या ना मिले, इस वक्त जबकि कोरोना इतना जो है बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, इस तरफ जो है महामारी एक फैलती हुई नजर आ रही है, ऐसे में घर से निकलो, मेडिकल मिले ना मिले, दारू के ठेके आपको जरूर मिल जाएंगे। साथ ही आपको बता दें कि एक तरफ जहां योगी आदित्यनाथ महिलाओं के बारे में सोचते हुए पिंक टॉयलेट का निर्माण कराते जा रहे हैं, कई सारे पिंक टॉयलेट का उन्होंने निर्माण कराया है, तो अब केजरीवाल भी महिलाओं के बारे में इतना अच्छा सोचने लगे हैं कि उन्होंने अब पिंक जो है दारू की बूथ का भी जो है इंतजाम कर दिया है, जहां पर महिलाओं को लुभाने के लिए उन्होंने दारू पर तीस प्रतिशत की छूट भी दी है। यानी केजरीवाल जी जो है वो कितने बुद्धिमान व्यक्ति हैं, आप देख सकते हैं कि माने पुरुषों के लिए तो दारू घर घर अवेलेबल उन्होंने करवा ही दी, एक वार्ड में तीन तीन दारू के ठेके लगवा दिए। अब महिला जो है, महिला जितने दिनों से थोड़ा बैक सीट इस मामले में लेती नजर आती है, अब महिलाओं के लिए भी उन्होंने इस सुविधा जो है, ये सुविधा सामने ला के रख दी, जो उन्हें लगता है कि सुविधा का पूरा पूरा लाभ महिलाएं उठा सकती हैं, कि अब उन्होंने पिंक दारू की बूथ चालू की है जहां पर तीस प्रतिशत छूट भी दे रहे हैं कि आओ दारू खरीदो और पियो और साथ में अपनी एक महिला भी लेकर आओ क्योंकि तुम्हें तीस प्रतिशत की छूट मिलने वाली है। तो ऐसे में आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि जो केजरीवाल जी हैं वो किस तरीके से महिलाओं की कौन सी सुविधाओं का ध्यान रखते हुए नजर आ रहे हैं। अब साथ ही साथ आपको बता दें कि इस नई आबकारी नीति को लेकर उन पे कई सवाल खड़े हो रहे हैं और लोग ये पूछ रहे हैं कि आखिर केजरीवाल करना क्या चाहते हैं, कहीं पे कुछ वादे करते हैं, कहीं पे कुछ और करते हुए जो है देखते हुए। अभी आने वाले वक्त में एमसीडी के चुनाव भी होने वाले हैं दिल्ली में। अब इस पूरे मुद्दे को लेकर उन्हें जोरदार जो है प्रदर्शन का सामना करना पड़ेगा और इसे लेकर लोग लगातार उनको घेरते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि उनकी इस नई आबकारी पॉलिसी के साथ जो है वो जो है देश के कल्चर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, जो दिल्ली की जनता है उनके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उनके विश्वास के साथ खिलवाड़ करते नजर आ रहे हैं। आप ये सोचिए कि वो महिलाएं जो इतनी परेशान थी, आपको बता दें एक डाटा निकलकर सामने आया था जब कोरोना के वक्त में सारे लोग घर में बंद थे और उस वक्त भी दारू लोग पी रहे थे और उनके साथ कई सारे जो है डोमेस्टिक वायलेंस के केस निकलकर सामने आए थे। डाटा जो निकलकर सामने आया था उसके हिसाब से कोरोना के दौरान जो है सबसे ज़्यादा डोमेस्टिक वायलेंस देखे गए थे और उस वक्त भी जो है दारू जो है बिक रही थी। अब ऐसे में आपको बता दें कि दारू बिकने की वजह से ऐसे ही कई सारे घर बर्बाद हो चुके हैं। कई सारे जो निचले स्तर के लोग हैं जो जो इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, जिनके पति जो है दारू पीकर घर पे आके काफ़ी कलेश करते रहते हैं, जो चाहते हैं कि दारू एटलीस्ट बंद हो जाए, बैन हो जाए, ताकि उनके घर में थोड़ी शांति जो है बनी रहे। ऐसे में सोचिए उन लोगों का क्या हाल होगा। अब तो वो अपनी महिलाओं को घर से बाहर निकालेंगे और कहेंगे कि जाके दारू लेकर आओ, उनके साथ अभी और मारपीट करेंगे और कहेंगे जाओ दारू लेकर आओ क्योंकि इसमें तीस प्रतिशत की छूट मिल रही है। हम ये जानना चाहेंगे कि इस वक्त जब लोगों की सबसे बड़ी एक रिक्वायरमेंट है दिल्ली के जनता की, जहाँ पर मामले इतने बढ़ रहे हैं कोरोना के, सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट मेडिकल चीज़ें हैं, मेडिकल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं, वहाँ पर तीस प्रतिशत की छूट देने के बजाय ये दारू पर तीस प्रतिशत की छूट देते हुए नजर आ रहे हैं, वो भी महिलाओं के लिए। मतलब कैसा एक आप कह सकते हैं कि कैसी एक सोच, कैसी एक धारणा जो है दिल्ली सरकार के देखने के लिए मिल रही है, जहां पर सत्ता में होके जो है जनता के हित में काम करने के बारे में सोचने के अलावा जो है वो जनता जनता का अहित करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्हें जो है नशा मुक्त करने के बला।
उन्हें जो है नशा मुक्त करने के बजाय जो है उन्हें नशे के अंदर जो है ढकेलते नजर आ रहे हैं। एक हज़ार दारू की बूथ, आप सोचिए दारू के एक हज़ार ठेके, हर वार्ड में तीन तीन जो है दारू के ठेके देखने के लिए मिलेंगे। पिंक जो है उन्होंने दारू का बूथ बना दिया, उस पर तीस प्रतिशत ऑफ दे दिया है। तो अभी जो है ये सिर्फ रेवेन्यू से इन्हें मतलब है, उन्हें सिर्फ जो है जितना पैसा यहाँ से वो निकाल सकते हैं उन्हें उससे मतलब है, क्योंकि अब उनका जो फोकस है वो दिल्ली नहीं बल्कि दिल्ली के बाहर जो अपने पाँव फैलाने की वो कोशिश कर रहे हैं। अब उनका फोकस पंजाब है, जहाँ पर नशा मुक्ति की बात करते हैं और यहाँ पे लोगों को नशे में डालकर रेवेन्यू निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसके लिए अब यह कह सकते हैं कि केजरीवाल जी की जो सरकार है, जो उनकी सोच है, वो काफ़ी ज़्यादा महान है, जो अब देखने के लिए मिल रही है कि ठीक उनका कैसा ये दोहरा चेहरा, यूँ कह सकते हैं जो दोगला चेहरा है, पंजाब में कुछ और, वहाँ पर वोटर्स को लुभाने के लिए कुछ और, और दिल्ली में जहाँ सरकार है वहाँ पर शिक्षकों की हड़ताल है उसे अनदेखा कर रहे हैं। नई आबकारी नीति लेकर आए हैं जहाँ पर एज जो है उसे भी कम करा दिया, तो आखिर इसे बढ़ाया क्यों था? यहाँ पर यह भी सवाल है कि इससे पहले जो है इसे बढ़ाकर पच्चीस करने की जरूरत ही क्या थी, जब रेवेन्यू के चक्कर में, अपने लालच के चक्कर में इसे फिर जो है इक्कीस साल करना था। तो ऐसे में कई सारे सवाल है और लगातार ये सवाल जो है केजरीवाल सरकार को कटघरे में खड़ा करती नजर आएगी। अब ये देखना होगा कि आगे चलकर इस पूरे मुद्दे पर उनकी तरफ से क्या सफाई सुनने के लिए मिलती है। और ऐसे में आपने ये पूरा मुद्दा जाना कि आखिर ये पूरा मुद्दा क्या है और कैसे दिल्ली की जनता की सेवा जो है केजरीवाल सरकार या केजरीवाल जो है करते हुए नजर आ रहे हैं। अब इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।